ओ एक्सेल फिल्म्स कंपनी के बैनर तले बनी पंजाब के 80 और 90 के दशक में हुई एतिहासि घटनाव के तत्यों पर आधारित इस फिल्म को चंसर बोर्ड द्वारा बैन कर दिया गया था फिल्म की कहानी और विशे को गहराई से जानने के बाद चंडिगर मीडिया ने साड़ा हक फिल्म को रिलीस का हक दे जाने की अपील भी की थी जिसका धनेवात करने के लिए साड़ा हग फिल्म के प्रोडूसर वनिर देशक स्वमान को फिल्म की टीम के साथ चंड़िगर पहुँचे फिल्म प्रोड्यूसर दिनेशूद वकुलजिंदर सिध्धू ने जानकारी दी कि सादाहक फिल्म एक बहुत ही चुनिंदा विशों को लेकर सचनात्मक संदेश देने की उदेशे से बनाई गई फिल्म है जिसको रिलीज का हक दिलवाने में चंडिकर मीडिया का बहुत बड दे वीच दा काइंड आफ ओनर रिस्पेक्ट जड़ी उस दुरान मिली है मननों लगदा कि लोग की जिस एक्साइटमेंट नल वेट का रहे ने उनना ही वदिया उनननों लगऊगा पंजब प्रेलनों फिल्म देखन तो बाद साड़ी फिल्म दे वीच त्रूआउट दी म असी इस फिल्म नों एकदम उस सचाई ते अदारत ते तथा थे बेस्ट एक कहाणी बनाके लोकन वे दसना चाह रहे हैं के जो कुछ हिस्टरी दे विच जो कुछ पास्ट दे विच होया उदे की कारण सी क्यों ओ मिलीटन मूव्मेंट पंजाब दे विच चाही सी क्यों औ पंजाब में जो एतिहासि गलतियां हुई जिनके परणाम सुरूप पंजाब की नोजवान पीड़ी एक ऐसे रास्ते पर निकल पड़ी जिसके कारण अमानवी घटनाओं का शिकार बनी दिल दहला देने वाली घटना से प्रेरित कहानी को लेकर बनी फिल्म तथ्यों पर अधारित है और सच का फिल्मी रुपांतरन है साथ महीनों के कड़े संघष के बाद फिल्म को रिलीस के लिए हरी छंडी मिली और पांच अप्रेल को दुनिया के छे देशों में जिन में भारत, कैनेडा, अमेरिका, इंगलेंड, औस्टेलिया तथा न्यूज़िलेंड शामिल है यहां ये फिल्म बड़े स्थार पर रिलीस की जाएगी ब्यूरो रिपोर्ट, रूबरू टुडे